सिटी हॉस्पिटल के संचालक नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन उन्होंने कहां कहां फेंके थे, एस I T इसकी लगातार तलाश कर रहा है। इंदौर से गिरफ्तार हुए राकेश शर्मा की निशानदेही पर एस I T प्रमुख तिलवारा घाट पहुंचे हैं, जहां उन्होंने उस स्थान का जायजा लिया है जहां नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन फेंके गए थे। एस I T के सामने अब कई खुलासे होने लगे हैं। तो वहीं टीम नर्मदा घाट के तिलवारा पुल के यहां पहुंची है, जहां नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन को फेंका गया था। छानबीन शुरू कर दी गई है। उम्मीद है कि कुछ साक्ष्य यहां से जरूर सामने आएंगे। एस I T प्रमुख रोहित केशवानी ने जानकारी देते हुए बताया है कि गोताखोरों की मदद से नर्मदा नदी में बहाए गए नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन की तलाशी की जा रही है। तो वहीं पैंतीस नकली इंजेक्शन नर्मदा में बहाए गए थे। इसके अलावा कुछ और लोगों को भी इंजेक्शन दिए गए थे, जिन्हें हिरासत में लगातार लिया जा रहा है और लगातार पुलिस के सामने नए साक्ष्य आते जा रहे हैं, सबूत इकट्ठा होते जा रहे हैं।
ये नकली रेमडेसिविर प्रकरण में अभी हमारी टीम भी इंदौर गई थी, वहाँ से भी वो उसको साक्ष्यों से पूछताछ की उन्होंने और इस प्रकरण में धारा चार सौ सड़सठ, अड़सठ और I T act की धाराएं बढ़ाई गई है क्योंकि दस्तावेजों की कूटरचना की गई है। साथ साथ राकेश शर्मा का हमें पता चल रहा है तो उससे आज पूछताछ की जा रही है। हमारी टीम जो क्राइम सीन रिक्रिएशन भी करा रही है अभी तिलवारा में। इसके साथ साथ हम लोग लगे हुए हैं। हमारी टीम हरकरण मोखा के लिए भी हमने टीमें लगा रखी है और जल्दी ही उसकी भी अरेस्टिंग की जाएगी। साथ ही हम लोगों ने जो जो मरीजों को जिनको इंजेक्शन लगा है उनको भी कांटेक्ट कर किया है और अधिक से अधिक लोगों को हम कांटेक्ट कर रहे हैं और ट्रेसिंग की जा रही है कि कहाँ किसको लगा है, उसकी तबीयत कैसी है, उससे बिल हम लेंगे। तो ये कार्रवाई अभी जारी है। जैसे ही अग्रिम कार्रवाई जो होती है उसके बारे में मीडिया को अवगत कराया जाएगा।
सर, तिलवारा में कुछ साक्ष्य मिले क्या अभी?
अभी जान चल रही है वो कार्रवाई, वो अभी गोताखोरों को बुलाया गया है, उनसे बातचीत की जा रही है कि क्या यहाँ पे इंजेक्शन मिल सकते हैं नहीं, फिर उस आधार पर अग्रिम कार्रवाई तिलवारा में की जाएगी।